हर्ष का मेरे अभी फाइनल अकाउंट के सेवन्थ वीडियो पे हूँ, सिलेबस कैसे कवर करूँ? ओके, मैंने लास्ट क्लास में देखो एक वीडियो भी डाली हुई है लास्ट चैप्टर में कि पहले कौन-कौन से चैप्टर करें और कैसे करें, और मे बी कल तक आपको फाइनली पता चल जाएगा कि कितने कितने मार्क्स, मतलब कैसे कैसे टॉपिक कवर करना है। कल मैं बता दूँगा, कल इसी पे मेहनत आज रात को करके और कल शाम तक फाइनल बता देंगे आपको, ठीक है। अब आते हैं हम किस पे, ब्रांच एडजस्टमेंट और ब्रांच। पहले फॉर्मेट जैसे हम जनरली मेरा करने का तरीका है, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे टू बैलेंस बीडी। अब सर स्टॉक है तो किसका बैलेंस बीडी होगा, स्टॉक का, और इसका बैलेंस किधर आ जाएगा, बाय बैलेंस सीडी, ठीक है। और इसको दूसरे शब्दों में हम बोल सकते हैं, ब्रैकेट में लिख रहा हूँ, दैट इज ओपनिंग स्टॉक, समझ रहे हो। और इसको क्या बोल सकते हैं हम, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, बात एक ही है। चलिए अब स्टॉक की बात करें तो स्टॉक कैसे कैसे बढ़ सकता है और स्टॉक कैसे कैसे घट सकता है। जैसे जैसे आप परचेज करोगे स्टॉक बढ़ेगा, और जैसे जैसे आपका स्टॉक आपके पास से निकलेगा, सेल कर दोगे तो घट जाएगा, ठीक है। तो परचेज नहीं करते हम यहाँ पे क्योंकि ब्रांच तो सारा डिपेंडेंट है, तो यहाँ पे क्या आएगा, गुड्स सेंट, हमारे लिए एक तरीके से वही परचेज है और सब कुछ आईपी प्राइस पे यहाँ पे, ठीक है। और बाय साइड में घटने का रीजन आ जाएगा बाय, या आपने क्या करा हो कैश में सेल्स, तो आपका स्टॉक घटेगा। और सेम ऐसे आपने अगर क्रेडिट में भी सेल्स किया है तो भी आपका स्टॉक क्या होगा, घट जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, जब हम अभी एक आगे चलते हैं, रुक जाओ, और कब घट सकता है, बाय गुड्स रिटर्न। अब कौन कर रहा है गुड्स रिटर्न, ब्रांच कर रहा है टू एचओ। अगर मान लो डेटर ने हमें सामान वापस कर दिया तो हमारे स्टॉक पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? मैंने आपको दस हजार का सामान बेचा, बेचने के बाद मैंने यहाँ लिख लिया होगा, है ना। अब आपने बोला सर मुझे नहीं चाहिए, दो हजार का वापसी ले जाओ, तो मेरे स्टॉक पे फर्क पड़ेगा क्या? पड़ेगा फर्क, इंक्रीज। तो यहाँ पे अब क्या आएगा, सेल्स रिटर्न, समझ रहे हो? इसके बाद इस साइड में अगर कोई लॉस होता है नॉर्मल, अभी हम देखेंगे आगे आएगा ये पॉइंट, अब अब ये वक्त आ रहा है धीरे धीरे बताने का, और बाई साइड में आ जाएगा एबनॉर्मल लॉस। कुछ ऐसे और भी लॉसेस हैं जो कि कुछ यूनिक नाम से जाने जाते हैं, जैसे गुड्स प्लीफर्ड होता है एक। सर प्लीफर्ड का मतलब क्या होता है? <clears throat> छोटे मोटे सामान इधर उधर हो जाने। जैसे मान लो दुकान के अंदर चीनी गेहूँ रखा हो, चीनी आटा रखा हुआ है, चूहे ने खा लिया, या फिर हमारे से पता नहीं चला गिर गया इधर उधर, तो क्या होता है गुड्स प्लीफर्ड, छोटे मोटे चोरी हो जाना है उसको। एक होता है स्पॉइलेज, जैसे मान लेते हैं चीनी है, चीनी में यार मट्टी का तेल डल गया, तब वो पूरा ही खराब हो गया, तो वो क्या हो गया, पूरा स्पॉइलेज हो गया। मैं जनरल एक एग्जांपल ले रहा हूँ। तो इसकी वजह से भी हमारे स्टॉक पे फर्क पड़ेगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये तो रहेगा ही, और इसके साथ साथ कुछ यूनिक वर्ड्स बाय, और ये दोनों चीजें जो बता रहा हूँ एबनॉर्मल का हिस्सा है, जैसे प्लीफर्ड, प्लीफर्ड या फिर बाय स्पॉइलेज, ठीक है। और सर ये दोनों क्या है, ये दोनों वैसे पार्ट ए बी एल यानी एबनॉर्मल लॉस का ही। एक और पार्ट आ सकता है यहाँ पे, शॉर्टेज, एक वर्ड आता है दैट इज शॉर्टेज। क्या होता है जब आएगा तब देखेंगे। एक और वर्ड आ सकता है that is shortage. Shortage generally इस अकाउंट्स का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, क्लोजिंग स्टॉक को फाइंड करना, बैलेंस सीडी। लेकिन फिर भी कई बार बैलेंसिंग फिगर क्लोजिंग स्टॉक दे दे तो आ जाता है, तो इस साइड आएगा तो उसको लिखेंगे सरप्लस, और इस साइड आता है तो उसे लिखेंगे शॉर्टेज, ठीक है ना। ये भी जनरली बैलेंसिंग फिगर हो सकता है ये भी, और सीडी तो होता ही है जनरली बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। तो ये बन गया हमारा कौन सा account, branch stock account. और मजे की बात देखो, जितने भी सारे चीजें हैं सब आईपी पे हैं इसमें, यानी सर ये भी जो बैलेंस बीडी लिखा है ये भी किस पे है, आईपी पे। गुड सेंट लिखा है ये भी आईपी पे, सब कुछ आईपी पे। अब हमें क्या करना है, जो बेसिकली ये वाला जो अकाउंट देख रहे हो ना, इस अकाउंट को मैं बेसिकली लोडिंग अकाउंट कह दूँ तो कोई हर्ज नहीं है, या फिर आप इसका दूसरा नाम क्या बताया था, स्टॉक रिजर्व अकाउंट, यानी इसके अंदर जितनी भी चीजें दिखाई जाएंगी वो सारा का सारा रिलेटेड होगा लोडिंग से ऊपर वाले अकाउंट में, और नीचे वाले अकाउंट को जनरली मैं प्रॉफिट एंड लॉस कह दूंगा। जितने भी प्रॉफिट एंड लॉस यानी खर्चे वगैरह हैं वो नीचे अकाउंट में आएगा। समझ रहे हो? अब देखो यहां पे किसका, अब जैसे इसका लोडिंग निकालने के लिए हमें बाय साइड में जाना पड़ेगा, तो अगर ओपनिंग स्टॉक है टू में तो इसका लोडिंग किधर निकलेगा, इसमें बाय में। तो यानी यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे हमें करना है बाय स्टॉक रिजर्व, ठीक है। और सर स्टॉक रिजर्व किस किस पे निकल सकता है, एक निकल सकता है हमारा ओपनिंग स्टॉक पे और एक निकल सकता है हमारा, यानी मैं लिख देता हूं ओपनिंग स्टॉक पे और एक क्या होगा गुड्स सेंट पे, दो ही चीज पे हो सकता है। और ये स्टॉक रिजर्व आ गया। सर स्टॉक रिजर्व कैसे निकालते हैं, आज सुबह ही क्लास लिया था मैंने, उसमें अच्छे से बताया था, और इवन तो पिछली क्लास में भी हमने डिस्कस किया था शायद कि प्रॉफिट के हिस्से को क्या बोलते हैं हम, स्टॉक रिजर्व। वो कैसे निकालना है और वो परसेंटेज भी याद होगा, लिखा था हमने तैंतीस में, वो सारी चीजें, ठीक है ना। और इस साइड में आएगा जो बाय में लिखा है टू में पहुंच जाएगा वो, अपोजिट साइड। स्टॉक रिजर्व किस पे आएगा सर, ये क्लोजिंग स्टॉक पे, और टू स्टॉक रिजर्व सर किस पे आएगा, और सर रिटर्न पे। इधर तो दो ही चीजें हैं, ठीक है ना। अब इन पे भी स्टॉक रिजर्व निकलेगा। अगर कोई नॉर्मल लॉस हुआ तो नॉर्मल लॉस पे स्टॉक मैं लिख रहा हूं यहां पे रिजर्व ब्रैकेट में फुल, और ये फुल किसका होगा सर हमेशा, ये in case normal loss. Sir normal loss होता क्या है मैं भी बता दूंगा, ठीक है। और इस साइड और आएगा sir that is stock reserve किस पे, ए बी एल पे। ए बी एल क्या होता है बताओ, एबनॉर्मल लॉस पे। थोड़ा और इसको बढ़ा देते हैं आगे, ठीक है। यानी अगर नॉर्मल लॉस हुआ तो उसका रिजर्व नहीं निकालना, फुल आ जाएगा, और एबनॉर्मल लॉस हुआ तो उसका रिजर्व आएगा, बाकी यहां आ जाएगा हमारा एबनॉर्मल रिमेनिंग।
मैं थोड़ा हिंट दे देता हूं, बाकी क्वेश्चन में करेंगे। जैसे मान लो चार हजार रुपए का स्टॉक मेरा लॉस बाय फायर हो गया, जल गया, एबनॉर्मल लॉस है, उसमें से एक हजार उस पर प्रॉफिट जुड़ा हुआ था, तो चार हजार का स्टॉक तो यहाँ पे तो चार हजार आएंगे पूरे, हजार रुपए लोडिंग यहाँ आ जाएगा और जो नुकसान हुआ है वो तीन हजार पी एंड एल में चला जाएगा हमारा, ठीक है। तो वो जब क्वेश्चन करेंगे तो देखना ही देखना है हमें, ठीक है। इसके बाद यहाँ सारे के सारे खर्चे जैसे कि डिस्काउंट सर, और क्या आ सकता है, बेड डेट्स सर, और क्या आ सकता है, पीएफडी, यानी नॉर्मल पी एंड एल में जैसे खर्चे आते थे सारे, यानी यहाँ डेटर के अंदर भी डिस्काउंट जाता है और अब यहाँ पे भी आएगा। और क्या आएगा सर, अब यहाँ पे खर्चा कोई भी करे, हेड ऑफिस करे, ब्रांच करे, मतलब नहीं है, यहाँ पे सारे खर्चे लेने हैं, जैसे सैलरी और जैसे आपका मान लेते हैं हम रेंट, और अब यहाँ पे आएगा पेटी कैश। पहले पेटी कैश को हम लिखते थे ओपनिंग क्लोजिंग, अब यहाँ पे आएगा जितना हम यूज करेंगे, कंज्यूम, जितना हम यूज करेंगे, मतलब सर जितना यूज करेंगे। अगर सुबह वाली क्लास पे आ जाए थोड़ा सा हम, तो पेटी कैश एक्सपेंस में हमने क्या देखा था, ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट दैट इज कंज्यूम था, तो हमें ये अकाउंट पूरा बना के और ये वाला हिस्सा सिर्फ पी एंड एल में डालना है, ओपनिंग और इसका और इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फर्क आ गया हमारे पास, क्लियर है, ये आ गया। बाय साइड में क्या आएगा, यहां से जो भी प्रॉफिट निकलेगा या लॉस, व्हाटएवर नेम कॉल, जो, जो कुछ निकल जाए, यहां से लिखेंगे हम ग्रॉस प्रॉफिट, इसलिए इसको ट्रेडिंग नाम दे देते हैं, और इधर इधर निकला तो by gross loss, gross profit निकला तो इधर आ जाएगा बाय ग्रॉस प्रॉफिट, इधर आ गया, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट इधर आ गया। अगर मान लो कोई इंश्योरेंस, जैसे मेरा एबनॉर्मल लॉस हुआ तो कोई भी इंश्योरेंस क्लेम मिलता है तो ये बाय साइड में आ जाए, क्योंकि फायदा है आपके लिए, बाय इंश्योरेंस क्लेम, ठीक है। और यहां से फाइनली सब कुछ करोगे तो आपको भी लग रहा होगा सर अब तो यहां से जो निकलेगा, क्योंकि ये पी एंड एल के जैसा ही है, तो यहां से जो आंसर निकलेगा टू।
नेट प्रॉफिट निकल जाएगा, और इधर आया तो नेट लॉस निकल जाएगा। इसके हेल्प करने के लिए कौन-कौन से अकाउंट बनेंगे? डेटर अकाउंट जो पहले सीखा हुआ है आपने, डेटर अकाउंट एग्जैक्टली सेम। इसके बाद पेटी कैश एक्सपेंस जो पहले सीखा हुआ है एग्जैक्टली सेम, बैंक भी पहले सीखा हुआ है एग्जैक्टली सेम, ठीक है ना। यानी इस क्लास को देखने के लिए आपको डेटर अकाउंट अगर मैं बोलूँ तो मैं लिख ही देता हूँ डेटर, मैंने बनाया हुआ है डेटर, मैं लिख देता हूँ। चलो आ जाओ भाई, डेटर अकाउंट कहाँ बनाया, फॉर्मेट बनाया था ना डेटर का, ये रहा। चलो एग्जैक्टली सेम यही डेटर अकाउंट, इसमें मैंने नोट लिखा था क्या कि प्रोविजन फॉर, हाँ मैंने बताया था ना, आज आपने पूछा था इसको कहाँ लेंगे, तो इसलिए आ जाइए। चलिए। ठीक है, ये डेटर अकाउंट है, जैसे to balance BD, by balance CD, cash और सेल्स रिटर्न, डिस्काउंट, सारी चीजें होंगी। यहाँ पे एक और कुछ कुछ पॉइंट्स आएँगे, अलाउंसेस आ जाएँगे या, आ, डिस्काउंट, जैसे कि sales return directly to head office आएगा, कुछ कुछ पॉइंट आएगा तो क्वेश्चन के साथ साथ करेंगे। हाँ, अब बताओ इस अकाउंट बनाने का पर्पस सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है? ओनली एंड ओनली अगर हमें क्रेडिट सेल्स मिल जाता है तो डेटर का क्या काम है, क्योंकि ना तो हमें यहाँ ओपनिंग बैलेंस लिखना है, ना ही क्लोजिंग बैलेंस लिखना है, ना ही कलेक्शन फ्रॉम डेटर लिखना है। तो अब यहाँ पे डेटर अकाउंट बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या होगा? Only and only credit sale. और दूसरा क्वेश्चन बोल देगा सर, क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा हमें कि हमारा ये जो है स्टॉक debtors system वाला है, हमेशा वो वर्ड यूज करेगा ब्रांच एडजस्टमेंट भी बनाइए आप।
ठीक है, क्या वर्ड यूज करेगा? Branch एडजस्टमेंट। क्या वर्ड यूज करेगा? ब्रांच स्टॉक बनाइए, यानी जो मैंने नाम बताए हैं यहाँ पे ये नाम इस्तेमाल करेगा बेसिकली ये दोनों, तो आप समझ जाना ये स्टॉक डेटर वाला सिस्टम है। ठीक है, ये स्टॉक डेटर। तो ये था हमारा फॉर्मेट। इसके ऊपर चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। एबनॉर्मल लॉस, लॉस में क्या डिफरेंस है, हम इस पे आएंगे जैसे जैसे क्वेश्चन के बीच में आएगा हम उसको डिस्कस करेंगे पूरे अच्छे से। ठीक है।